Hello students, good evening all of you, good evening. आवाज आ रही होगी आप लोगों को? और आप लोग पीछे चले जाइए। देन जैसा हम आप लोगों को बोले हुए थे आज के लिए कि आज हम लोग ट्रिग्नोमेट्री में डीपीपी नंबर फोर का स्टडी करने वाले हैं। डीपीपी नंबर फोर में हम लोग एंगल्स का स्टडी करेंगे। एंगल्स का, ट्रिगो में कुछ एंगल्स आए हैं, तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका क्लास छूट गया है तो वो भी पूरा हो जाएगा, और बहुत सारे बाहर के स्टूडेंट्स, बाहरी स्टूडेंट्स हैं जो लोग ये नहीं, चीज़ें नहीं जानते उनके भी लिए भी हेल्प कर देगा, तो सबके लिए हो जाएगा। आज हम लोग एंगल्स का कंप्लीट स्टडी करने वाले हैं, मेजरमेंट ऑफ एंगल्स की क्या, जैसे नाइन्थ क्लास में बच्चे पढ़ते हैं तो नाइन्थ क्लास में क्या होता है, फिजिक्स में जब मोशन को स्टार्ट करना होता है तो मोशन स्टार्ट करने के पहले एक चैप्टर पढ़ाया जाता है जिसके बारे में बात हम लोग बहुत पहले भी कर चुके हैं, यूनिट एंड डायमेंशन। तो उसमें बताया जाता है कि अलग-अलग सिस्टम होते हैं, एफ पी एस सिस्टम होता है ना, फिर सी जी एस सिस्टम होता है, एम के एस सिस्टम होता है, फिर लास्ट में एस आई सिस्टम आता है। तो ये सब क्या था, सिस्टम ऑफ मेजरमेंट था, जो आप लोगों को क्लास नाइन्थ में पढ़ना होता था कि भाई फुट पाउंड सेकेंड, मतलब लेंथ को फुट में, वेट को पाउंड में और टाइम को सेकेंड में मेजरमेंट करेंगे, ठीक है ना। लेकिन वही चीज हुआ जब बाद में लेंथ, बाद में मेजरमेंट और बढ़ा, बाद में मेजरमेंट और बढ़ा, तो उस टाइम में लेंथ जो है वो आ गया सेंटीमीटर में, फिर मास आ गया ग्राम में, और टाइम हो गया किसमें, सेकेंड में। तो मेजरमेंट के लिए एंगल्स बदलते रहते हैं, मेजरमेंट का जो तरीका है ना ये बदलते रहता है, ठीक है ना। तो आज हम लोग डीपीपी नंबर फोर का स्टडी करेंगे एंगल्स के बारे में। तो एक बार सभी बच्चा लोग स्टार्ट लिख दीजिए तो क्लास को स्टार्ट कर दिया जाए। बहुत इंटरेस्टिंग बनाएंगे क्लास को, चिंता नहीं कीजिए। कॉपी पेन लेके बैठिएगा बिकॉज बहुत सारी चीजें लिखवाएंगे, है ना। कॉपी पेन लेके बैठिएगा, लिखने वाली चीजें ज्यादा मिलेंगी आप सबको। Okay, good evening, good evening बाबू। Okay okay okay, thank you, बहुत अच्छे। Good evening all of you. Okay.
ठीक है ठीक है ठीक है। हाँ, आईडी कार्ड हमारे गले में ही रह गया है। अब हमको भी आईडी कार्ड मिल गया है कोचिंग से, ठीक है ना। देखिए हमारे गले में ही रह गया। अभी एक आदमी कमेंट लिखा हुआ है, आईडी कार्ड क्यों लगाए हुए हैं। चलिए स्टार्ट कर दिया जाए क्लास को। तो आज का टॉपिक डालेंगे ट्रिग्नोमेट्री फर्स्ट, उसमें एंगल्स टॉपिक डाल दीजिए ऊपर, ट्रिग्नोमेट्री फर्स्ट और उसमें एंगल्स का टॉपिक डालिए, एंगल्स का। ओके, चलिए समझते हैं इस चीज को हम लोग खूब अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है ना। ओके, सबसे पहले बात करें हम कि एंगल्स होते क्या हैं, एंगल, एंगल होता क्या है, एंगल। तो जैसे मान के चलिए, खूब अच्छे से समझने की कोशिश कीजिएगा, हम एक ओरिजिन लेते हैं यहाँ पे, ओरिजिन, और हम इस ओरिजिन से इसको ओ नेम दे देते हैं। यहां से हम एक रे ले लेते हैं इस साइड में, और यहां से एक रे ले लेते हैं हम इस साइड में। ये दो रेज ले लिए हम, एक ही ओरिजिन से टू रेज ले लिए। एक रे का नाम रख देते हैं ओ ए और एक रे का नाम ले लेते हैं ओ बी। और हम ये कहते हैं कि ये जो रे है ये यहीं पर था, लाइक दोनों रेज एक दूसरे पर थी, ऐसे थी। अब ये रे ऊपर चला जा रहा, ऊपर, तो इस रे के ऊपर जाने से यहां बीच में एक जगह बन रहा है, इन दोनों के बीच में एक जगह बन रहा है, एक स्पेस बन रहा है, ये एक स्पेस बन रहा है। दिस इज कॉल्ड यूनियन, इसको यूनियन बोलते हैं, यूनियन। यूनियन का मतलब हो गया कि ये जो रे है और ये जो रे है, इन दोनों ही रेज के, इस वाली रे और इस वाली रे के बीच में जो यूनियन बन रहा है, इस यूनियन को ही हम एंगल बोलते हैं, इसी यूनियन को हम एंगल बोलते हैं। ये जो साइड है जहां से स्टार्ट हुआ था, इसको बोलते हैं इनिशियल रे, इनिशियल रे बोलते हैं। लिखेंगे आप लोग इनिशियल रे। और यहां पर ये जो साइड है, मतलब ये उठा और जाके वहां पे रुक गया, ये यहां से उठा और जाके रुक गया, रुक गया मतलब टर्मिनेट कर गया, टर्मिनेट हो गया। जैसे टर्मिनेटिंग डेसिमल पढ़ते हैं, डेसिमल रुक जाए तो टर्मिनेटिंग डेसिमल, वैसे टर्मिनेट हो गया, रुक गया, तो इसको बोलते हैं टर्मिनल रे।
इसको बोलते हैं टर्मिनल रे। तो initial ray and terminal ray, ये जो पॉइंट दिख रहा है ना, दिस इज कॉल्ड वर्टेक्स बोलते हैं, वर्टेक्स, इसको वर्टेक्स बोलते हैं और इसको बोलते हैं एंगल। मतलब यहां पे चार चीजें आपके सामने दी हुई हैं, एक है इनिशियल रे, एक है टर्मिनल रे, एक है वर्टेक्स और एक है एंगल। ये चार चीजें हैं। तो अब अगर हमें डिफाइन करना हो एंगल को तो हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं? हम कह देंगे कि the union of union of two rays having the same origin, क्या है? The union of two rays having the same origin. दो रेज का यूनियन है और उनका ओरिजिन क्या है, मतलब रेज का ओरिजिन क्या है, सेम है। क्लियर है? The union of two rays having the same origin, यही हो जाएगा हमारा angle. This is called the angle, यही हमारा एंगल है। The union of two rays having the same origin, एक ही ओरिजिन से जहां किसी भी जगह पे, जैसे मान के चलिए हम कुछ एग्जांपल्स और ले लेते हैं, अगर यहाँ पे जैसे एक ओरिजिन इसको बोल दिए, यहाँ एक रे चला गया, यहाँ एक रे चला गया, तो यहाँ एक एंगल बन गया और यहाँ पर भी एक एंगल बन गया। इसको एंगल ए बोले, इसको एंगल बी बोल देंगे। दो एंगल बन रहे हैं। कहीं भी एक ही ओरिजिन से दो रे निकालिए ना, यहाँ पर एक रे निकाल दिए, यहाँ पर एक रे निकाल, एक एंगल इधर बन गया, एक एंगल इधर बन गया, दो एंगल्स बन रहे हैं। तो जब तक दो रेज का सेम ओरिजिन नहीं होगा, जब तक दो रेज का सेम ओरिजिन नहीं होगा तब तक एंगल नहीं बनेगा। तो हम लोग कह सकते हैं the union of two rays having the same origin, दो रेज का यूनियन है और वैसे रेज हैं जिनका सेम ओरिजिन है। वैसे आपको जान के खुशी हो कि एंगल जो वर्ड होता है ना, ये एक लैटिन वर्ड से बना है, लैटिन वर्ड से। क्या है लैटिन वर्ड? एंगुलस। इसका नाम है एंगुलस। और एंगुलस का मीनिंग क्या होता है? एंगुलस का मीनिंग होता है कॉर्नर।
कॉर्नर होता है, कॉर्नर। और अक्सर हम लोग देखते हैं कि एंगल हमेशा कॉर्नर पर ही बनता है, एंगल हमेशा कॉर्नर पर ही बनता है। देख रहे हैं दो चीजों का कॉर्नर है यहाँ पे, दो रेज का कॉर्नर बन रहा है, कोना, अपने यहाँ लोग क्या बोलते हैं कोना, तो वो इसी कोना हो गया, कॉर्नर हो गया। तो एंगल का मीनिंग ही होता है कॉर्नर, ठीक है। तो this is called the angle. Angle जो होता है, देखिए अब बहुत लेंदी क्लास को नहीं बनाएंगे हम, इसलिए शॉर्ट में चल रहे हैं एकदम से, बहुत लेंदी नहीं बनाएंगे because आज का मेन एजेंडा है, हम लोगों का मेन टारगेट है डीपीपी नंबर फोर को स्टडी करना। तो उसको स्टडी करने से पहले हमें सीखना होगा कि एंगल क्या है और एंगल का मेजरमेंट का कौन-कौन सा मेथड है, उसे कन्वर्ट कैसे करते हैं, तब ना लास्ट में पढ़ेंगे कि एंगल को कैसे हम लोग डीपीपी नंबर फोर को सॉल्व करेंगे, इसीलिए लेके चल रहे हैं। क्लियर है? हाँ, नहीं तो एंगल का ही डेफिनेशन दे रहे हैं ना। तो अगर आप लोगों का यहां तक क्लियर है तो एक बार सभी लोग क्लियर लिख दीजिए, तब हम लोग यहां से स्टार्ट करेंगे। अब यहीं से क्लास स्टार्ट होगा। अब ये एक तरह से इंट्रो करवा दिए हैं एंगल का आप लोगों के लिए। चलिए चलिए, कैसे हैं सर आप? ठीक है बाबू Roshan. Chemical reaction and equation chapter नहीं पढ़ पाए सर, उसका भी क्लास करा दीजिए जैसे ट्रिग्नोमेट्री किए हैं। बाबू अभी तो नहीं करा पाएंगे, लेकिन सोच रहे हैं हम केमिकल रिएक्शन का क्लास ऑनलाइन में स्टार्ट करेंगे। अभी हम मंडे से स्टार्ट करने की पूरी प्लानिंग चल रही है हम लोगों की। कोचिंग के कॉर्नर हम हैं। अच्छा, टेस्ट का सिलेबस क्लास में बताया गया था ना, अच्छा इरेज कर दिया है कोई, यहीं पे लिखे हुए थे। चलिए ओके क्लियर, ठीक है, आगे बढ़ा जाए अब थोड़ा सा। चलिए अब बात ये हो गई टाइप्स ऑफ एंगल्स क्या-क्या होते हैं। तो टाइप्स ऑफ एंगल्स में होते हैं, एक पॉजिटिव एंगल होता है, एक निगेटिव एंगल होता है। तो उस पर बात अभी हम लोग रोकते हैं। अभी हम लोग बात करेंगे यहाँ पे मेजरमेंट ऑफ एंगल। टॉपिक क्या होगा? Measurement of angle, measurement of angles लिखेंगे topic, measurement of angles. Angles को मेजर कैसे करते हैं।
चलिए, कमेंट पे ध्यान नहीं देना है, बस यहाँ पे पढ़ाई करना है, ठीक है ना। हम बीच बीच में आपसे हालचाल पूछते रहेंगे। मेजरमेंट ऑफ एंगल्स, देखिए एंगल को मेजर करने के लिए, एंगल को मेजर करने के लिए मार्केट में तीन तरह के सिस्टम चल रहे हैं। एक चल रहा है Degree, Degree में मेजर किया जाए। एक चल रहा है ग्रेड, कि एंगल को ग्रेड में मेजर किया जाए, और एक चल रहा है Radian, कि एंगल को Radian में मेजर किया जाए। देखिए बात क्या है, जैसे हमारे यहाँ लेंथ को मेजर करना होता है, ध्यान दीजिएगा, अगर हमारे यहाँ लेंथ को मेजर करना होता है तो कुछ लोग कहता है कि हम फुट में मेजर करेंगे, जैसे हमारी हमारी लंबाई को फुट में देखा जाता है। कुछ लोग कहते हैं नहीं नहीं नहीं, हम फुट में नहीं ना, हम सेंटीमीटर में मेजर करेंगे। कुछ लोग कहते हैं हम ना मीटर में मेजर करेंगे। कुछ लोग कहते हैं हम ना किलोमीटर में मेजर करेंगे। तो जैसे मेजरमेंट का अलग अलग तरीका आया है कि हम लेंथ को अलग अलग यूनिट्स में मेजर करें, यूनिट्स, वैसे ही ये तीनों के तीनों क्या है ना, यूनिट्स हैं, यूनिट्स। एंगल को मेजर करने के लिए यूनिट्स बनाए गए हैं, तीन तरह के यूनिट्स बने हैं। Degree में मेजर करना, ग्रेड में मेजर करना और Radian में। जैसे 90 Degree बोलेंगे ना, अगर हम 90 Degree बोलेंगे तो उसी को ग्रेड में लिखेंगे ना तो 100 ग्रेड होगा। उसी को Radian में लिखेंगे ना तो पाई बाई टू Radian होगा। तो Degree अलग चीज है, ग्रेड अलग है, Radian अलग है। इन्हीं तीनों को आज पढ़ना है हम लोगों को। क्लास लंबा चलेगा, सो आराम से बैठ जाइए आप सब, है ना, पानी वानी लेके, वाटर बॉटल लेके बैठ जाइए, क्लास लंबा चलेगा आज। तो Degree, ग्रेड और Radian, ये तीन तरह के मेजरमेंट्स हम आपको बताने वाले हैं। क्लास टेंथ के लिए इतना काफी है। ये जो Degree है ना, ये जो है ब्रिटिश सिस्टम है, ब्रिटिश सिस्टम, ब्रिटिश सिस्टम बोलते हैं, ब्रिटिश सिस्टम। ये जो ग्रेड है ये फ्रेंच सिस्टम है, फ्रेंच, हाँ, फ्रांस बोल देते हैं, फ्रांस का सिस्टम है, पूरा लिख देते हैं यार, अच्छा लगेगा, फ्रेंच सिस्टम, हाँ, फ्रेंच सिस्टम। और ये जो Radian है ना, ये है S I, S I system है, S I, S I unit बोल देते हैं, एस आई यूनिट। ये ब्रिटिश यूनिट है, ये फ्रेंच यूनिट है और ये एस आई यूनिट है। अब देखिए क्या होता है, मन में आ रहा होगा कि सर जब Radian एसआई यूनिट है तो फेमस तो ये होना चाहिए था, लेकिन हमारे कंट्री में चाहे दूसरी कंट्रीज में, मैक्सिमम कंट्रीज में Degree को ही लोग फेमस बना दिया है। Degree ही सबसे ज्यादा फेमस चल रहा है आजकल।
भाई ये ऐसा ही सिस्टम है, सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल है, ये सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल है, इंटरनेशनल सिस्टम है। लेकिन फिर भी हमारे यहाँ के क्लास टेंथ नाइन्थ के बच्चे इसको ठीक से नहीं जानते हैं Radian को। लेकिन Degree जो ऐसा ही सिस्टम नहीं है उसको इतना फेमस कर दिया गया है। इसके पीछे भी कॉज था। आप जानते हो कि ब्रिटिश सिस्टम और ब्रिटिश वाले जो थे अंग्रेज लोग ना, वो पूरी दुनिया पे अपना आधिपत्य रखे हैं। तो वो दुनिया से यही चाहते थे कि सब लोग उन्हीं का सिस्टम स्टडी करे, तो सबको यही वाला सिस्टम पढ़ा दिया लोग। वहीं टेंथ के बाद जब आप लोग पढ़ने जाओगे ना तो Degree का नामो निशान तक नहीं मिलेगा। टेंथ के बाद one and only one radian, radian पर ही चर्चा की जाएगी, Degree नहीं होगा। लिखते चलना आप लोग ये सब चीज, Degree पर चर्चा नहीं होगा, Radian पे होगा। रही बात ग्रेड की, ग्रेड फ्लॉप कर गया है, ग्रेड आगे नहीं बढ़ पाया, ठीक है ना। तो एक एक करके हम इन तीनों के बारे में स्टडी कर लेते हैं, वन बाय वन इन तीनों को हम स्टडी कर लेते हैं। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं हम पहले Degree से ही, Degree से ही स्टार्ट करते हैं। तो हम यहां पे लिख देते हैं कि there are, there are three systems for the measurement of, measurement of angles. Angles को मेजर करने के लिए तीन सिस्टम है हमारे पास। There are three systems for the measurement of angles. पहला जो सिस्टम है इसका नाम है सेक्साजेसिमल सिस्टम। नाम याद रखिएगा, सेक्साजेसिमल सिस्टम बोलते हैं, सेक्साजेसिमल सिस्टम। ये Degree के लिए चलता है, Degree वाले सिस्टम का नाम है, Degree वाले सिस्टम का नाम है सेक्साजेसिमल सिस्टम। दूसरा जो होता है that is called centesimal system, centesimal, centesimal system. ये ग्रेड सिस्टम है, ग्रेड सिस्टम, ग्रेड सिस्टम। और थर्ड जो आता है इसका नाम है, ठीक है ना, ये तो ऐसा ही सिस्टम है, that is called circular system, circular system बोलते हैं, सर्कुलर सिस्टम। आई इसमें एंगल को Radian में मेजर करते हैं, Radian में मेजर करते हैं। तो याद रहे तीन तरह के सिस्टम है, sexagesimal system, centesimal system and circular system. ये तीन तरह के सिस्टम हैं। अब एक एक करके हम लोग इनको स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले सेक्साजेसिमल सिस्टम को पढ़ेंगे। ओके, चलिए तो स्टार्ट वन लिख दीजिए। तो, तो हम एक नंबर को स्टार्ट करें सब लोग। स्टार्ट वन लिख दीजिए तो एक नंबर को स्टार्ट किया जाए जल्दी से।
ओके। <laughs> फिर आज योगी जी मोदी जी जैसा आने लगा लोग भाई। चलिए कोई नहीं, thank you. हमारा जुड़वा आया है। अच्छा ठीक है, मनमीत श्रीवास्तव के नाम से आईडी बना दिया है। चलिए धन्यवाद, शांत हो जाइए। चलिए स्टार्ट वन कर दिया बच्चा लोग। ओके ओके ओके, एक एक करके पढ़ लिया जाए अब इनको, है ना। Number one, sexagesimal system. Sexagesimal system. चलिए स्टोरी है, थोड़ा सुनने की कोशिश कीजिएगा यहाँ पे, समझ आ रहा है ना। एक स्टोरी है, सुनने की कोशिश कीजिएगा। पहले तो हम आपको ये बता दें कि कौन है, तो एक ब्रिटिश सिस्टम है, ब्रिटिश सॉरी ब्रिटिश सिस्टम, एक ब्रिटिश सिस्टम है। Angle is measured in degrees, angle is measured in degrees. Angle को Degree में मेजर करते हैं, that is equals to x degree, ऐसे लिखा जाता है, इस तरीके से लिखा जाता है। Angle is measured in degree, इसको Degree में लिखते हैं। लिखते चलिएगा सब लोग online and offline. Angle measure किया जाता है Degree में। अब चलिए क्या है थोड़ा सा जान लिया जाए। देखिए पुराने जमाने में एंगल को मेजर करने के लिए ना, पुराने के जमाने में यूज किया जाता था जो, उसका नाम था राइट एंगल। राइट एंगल ही पुराने जमाने से यूज होता था। ये जो दो Degree, दस Degree, पचास Degree है ना, इसको यूज कोई नहीं करता था। सब लोग पुराने जमाने से राइट एंगल ही यूज करते आ रहा है। राइट एंगल कहने का मतलब हो गया कि जैसे हम लोग पहले ये दिन और रात तो जानते नहीं थे, तो पुराने जमाने में लोग अगर बोलना हो कि दो दिन बाद आना, तो लोग दो दिन बाद को बोलते थे ना कि दो सूरज बाद मिलना हमसे, दो सूरज बाद मिलना। तो दो सूरज मतलब दो दिन, तीन साल बाद तुम आए हो तो ऐसे क्या करना होगा, साल को बरसात, तुम तीन बरसात के बाद आए हो तो तीन को बारिश का मौसम बीत गया, मतलब तीन साल बीत गया। पहले साल महीना ये सब नहीं होता था, पहले मेजरमेंट का तरीका अलग होता था, ठीक है ना। सूरज बाद आना, बरसात के बाद मिलना, ये अलग चीज होता है। वैसे ही उस टाइम में एंगल को मेजर करने के लिए राइट एंगल यूज होता है। राइट मतलब सीधा, अगर सीधा सीधा दो चीजें आपस में काट लेना, सीधा सीधा दो चीजें आपस में काट लें, तो यहाँ जो एंगल बनता है ना, इसी का नाम है राइट एंगल, इसी का नाम है राइट एंगल। मतलब एक पॉइंट पर, वन पॉइंट पर, एक पॉइंट पर कितने राइट एंगल्स बनते हैं? फोर राइट एंगल्स। एक जगह पे, एक जगह पे चार राइट एंगल्स बनते हैं, फोर राइट एंगल्स बनते हैं। देखिए वन टू थ्री फोर, चार राइट एंगल्स बनते हैं। तो पहले का लोग कैसे कहता होगा कि एक right angle, half right angle, two right angle, three right angle, ऐसे मेजरमेंट किया जाता था। मतलब राइट एंगल पहले से था, ध्यान दीजिएगा, ये राइट एंगल है, ये पहले से था लोगों के पास में। इन लोगों ने क्या किया, ब्रिटिश वालों ने उस राइट एंगल को ही दूसरी तरह से स्टडी करवा दिया। कैसे, वो सुनेंगे थोड़ा सा। इन्होंने एक राइट एंगल को, वन राइट एंगल, इसको इन लोगों ने 90 डिग्रीज में बांट दिया, 90 पार्ट में बांटा, एक दो तीन चार पांच छह, 90, 90 पार्ट में बांटा, अलग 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 पार्ट्स में बांट दिया। और हर एक पार्ट को, हर एक पार्ट को एक Degree बोला गया, वन Degree बोला गया। तो राइट एंगल में कितने डिग्रीज हो गए? 90 डिग्रीज। एक राइट एंगल को 90 पार्ट में बांटा इन्होंने और हर एक पार्ट को एक Degree बोला, इसलिए एक राइट एंगल में कितना Degree होता है? 90 Degree होता है। कितना Degree होता है? 90 Degree होता है। एक राइट एंगल में 90 Degree. इसीलिए आप लोग को बोला जाता है। अच्छा, आपको क्लास नाइन्थ का एक थ्योरम याद होगा, वो क्लास नाइन्थ का एक थ्योरम था, थ्योरम नहीं था, एक्सियम और पोस्टुलेट था, एक्सियम्स एंड पोस्टुलेट, यूक्लिड का पढ़े होंगे आप लोग क्लास नाइन्थ में, एक्सियम्स एंड पोस्टुलेट। तो वहां पोस्टुलेट जो लास्ट नंबर था उसमें देखिएगा, उसमें बताया गया है पोस्टुलेट में, जो यूक्लिड थे उन्होंने कहा है कि less than two right angles, less than two right angles, 180 degree नहीं बोले हैं, less than two right angles, मतलब उस समय में Degree नहीं था, Radian नहीं था, ग्रेड नहीं था, राइट एंगल था। इसीलिए आज से 2300 साल पहले, 2300 साल पहले यूक्लिड थे इस दुनिया में, तो उस समय में उन्होंने राइट एंगल का ही यूज किया था। याद आ रहा है?
यूक्लिड ज्योमेट्री में पढ़े होंगे। तो वही बात है, वन राइट एंगल को मॉडर्न जमाने में 90 पार्ट्स में बांटा गया। अब आपके दिमाग में वो 90 क्यों बांटे पता नहीं, मन में आया होगा बांट दिया होगा लोग, तो 90 पार्ट्स में बांटा गया है। Degree is never written in decimals, degree को डेसिमल में नहीं लिखना चाहिए, तो Degree का छोटा यूनिट भी होना चाहिए। तो याद रखिएगा 90 Degree है ना, वन Degree में 60 मिनट होता है, इसको मिनट बोलते हैं, मिनट्स, 60 मिनट होता है। और वन मिनट में 60 सेकेंड्स होते हैं, इसको सेकेंड बोलते हैं, सेकेंड्स, और इसको Degree बोलते हैं। तो ये चीज को लिख लीजिएगा। सेक्साजेसिमल सिस्टम में एक राइट एंगल को 90 पार्ट्स में बांटा गया है, हर एक पार्ट को वन Degree बोला गया है। देखिए अभी भी बहुत बड़ी स्टोरी है इसके पीछे, उतना समय हम लोगों के पास में नहीं है क्योंकि कल सुबह में टेस्ट है, तो इसीलिए आज डील करना है इसको। कभी एक एक एंगल पर ना दो दो घंटे का वीडियो बनाया जाएगा, जब छुट्टी में रहा जाएगा, समर वेकेशन ये सब चीज चलेगा ना उस टाइम में, ठीक है ना। एक एक टॉपिक पर ना दो दो तीन तीन घंटे आदमी बोल सकता है, इतना मटेरियल है इसके अंदर। तो अभी उतना जान लीजिए जितना आपको जरूरत है, ठीक है। तो one right angle equals to 90 degree, one degree में 60 मिनट, वन मिनट में 60 सेकंड। टेस्ट में कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता है, कहीं से कि कौन कौन सा सिस्टम है, किसमें मेजरमेंट करते हैं, कहीं से भी आ जाएगा क्वेश्चन। ओके चलिए, वेरी गुड। <laughs> ओके ठीक है, ठीक है, चलिए आगे बढ़ा जाए। देखिए आज ट्रिगो का क्लास हो रहा है, जिनको ट्रिगो का क्लास करना है कर लीजिए, प्लीज रिक्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है ना। अब इस समय में आप लोग कहिएगा बैलेंसिंग बताने के लिए आयनिक Equation तो ये सब नहीं हो पाएगा ना। बैलेंसिंग का एक वीडियो इसके जस्ट पहले बना था, उसमें आयनिक Equation भी समझाए हुए हैं। कोई जयेश ठाकुर है वो पूछ रहे हैं क्वेश्चन, तो वो आप उस वीडियो में देख लीजिए, लास्ट पार्ट में बैलेंसिंग बताए हैं आयनिक Equation का। नेक्स्ट पढ़ते हैं हम लोग थोड़ा सा। नेक्स्ट में सेकंड नंबर में आता है सेंटेसिमल सिस्टम। सेंटेसिमल सिस्टम, ठीक है ना, सेंटेसिमल सिस्टम ये जो है ना, ये फ्रेंच सिस्टम है, फ्रेंच सिस्टम है, फ्रांस का अपना सिस्टम है। फ्रांस ने कहा ना ना ना, हम ब्रिटिश सिस्टम को फॉलो नहीं करेंगे, हमारा खुद का अपना सिस्टम होगा। तो फ्रांस ने अपना सिस्टम बना दिया खुद का। इसमें angle is measured in grade, angle is measured in grades. Angle को ग्रेड में मेजर करते हैं, रिटन एज एक्स ग्रेड, ऊपर जी लिखा जाता है। एंगल को ग्रेड में मेजरमेंट करते हैं। वही काम इन लोगों ने भी किया है, जैसे ब्रिटिश वालों ने काम किया था। ब्रिटिश वालों ने क्या किया, वन राइट एंगल को 90 पार्ट्स में बांटा। ये बोला हम काहे पीछे रहेंगे, वन राइट एंगल को हम 100 पार्ट्स में बांटेंगे, 100 पार्ट्स में। One right angle equals to 100 grade, 100 part में बांटा। नाम में देख रहे हो सेंट है, सेंट, सेंट मतलब होता है सेंचुरी, सेंट मतलब होता है 100, जैसे सेंचुरी लोग बोलता है परसेंट, सेंट मतलब 100। गांव में लोग बोलता है सेंट परसेंट वो मार खैबे करेगा, तो मतलब सेंट परसेंट 100 परसेंट, तो 100 का नाम निकलता है, सेंट से 100 निकलता है, तो 100। इसको 100 पार्ट्स में बांटा, 1 2 3 4 5 6 7 8 100, तो ये हो गया। तो हर एक पार्ट को 1 ग्रेड बोला गया है, हर एक पार्ट को 1 ग्रेड बोला गया है। हालांकि ग्रेड को भी डेसिमल में नहीं लिखते हैं, तो वही सिस्टम है। 1 ग्रेड में 60 मिनट, 60 मिनट्स और 1 मिनट में 60 सेकेंड्स, 60 सेकेंड्स। आप लोग घबराए नहीं, अभी हम क्वेश्चन पढ़ाएंगे, अभी पढ़ा नहीं रहे हैं क्वेश्चंस, अभी पहले टॉपिक पढ़ा देना, तीनों टॉपिक पहले खत्म कर देते हैं, फिर हम आप लोगों को पढ़ाते हैं कि कैसे इस पर क्वेश्चंस बनेंगे, क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्वेश्चन बनाया जाएगा, बहुत सारा चीज है। पहले इन तीनों को पढ़ लिया जाए अच्छी तरह से, ठीक है ना। इसमें भी 1 ग्रेड में 60 मिनट और 1 मिनट में 60 सेकेंड्स होते हैं, ठीक है। क्लियर है आप लोगों को भी? ओके। अब थर्ड नंबर टॉपिक आता है, थर्ड एंड लास्ट, इसे हम कहते हैं सर्कुलर सिस्टम। सर्कुलर सिस्टम बोलते हैं इसको, ठीक है। Circular system, this is SI system, this is SI system या एसआई यूनिट बोल दीजिए। एसआई का दो गो मतलब होता है, एक होता है system of international, system of international, या आप इसको चाहो तो इंटरनेशनल सिस्टम भी बोल सकते हो। इंटर सॉरी इंटरनेशनल, आप इसको इंटरनेशनल सिस्टम भी बोल सकते हैं और सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल भी बोल सकते हैं। हाँ, angles are measured in radians. Angles का मेजरमेंट रेडियंस में किया जाता है। एंगल्स का मेजरमेंट रेडियंस में किया जाता है। Clear? Written as x radian, radian के लिए ऊपर सी लगाते हैं, रिटन एज एक्स Radian. हालांकि Radian में कोई एंगल रहेगा तो उसमें पाई जरूर रहेगा। पाई, पाई समझते हो, ये बोलते हैं पाई। ये पाई जरूर रहेगा। पाई जिस भी एंगल में आ जाए समझ जाएंगे कि वो Radian में है। पाई जिस भी एंगल में आ जाए तो समझ जाएंगे कि वो Radian में है, Radian में। अब चलिए इसका मेजरमेंट का तरीका क्या है थोड़ा इसको भी जान लिया जाए ना, कि इसमें मेजरमेंट कैसे किया जाता है। चलिए इतना लिख लिए हैं, यहां तक क्लियर है तो लिख देंगे एक बार क्लियर सब लोग, तब हम इसका फिगर बनाते हैं। अभी टॉपिक लंबा है, don't worry, ये इसका फिगर समझाते हैं। लिखेंगे क्लियर सब लोग। कौन है जी सर, हम सोच रहे हैं आपका सैलरी बढ़वा दें ऑफिस में बात करके। बढ़वा दो भाई, बढ़वा दो, ठीक है ना, जरूरी है, खर्चा नहीं चल रहा है अब, बहुत महंगाई के जमाना आ गया है। <laughs> ठीक है ना। देख रहे हैं आप लोग भी पेट्रोल कितना महंगा हो गया है, आ? डीजल कितना महंगा हो गया, कहीं आदमी बाहर जा भी नहीं सकता है। एक लड़का लिखे हुए है, सर आप अगर अपने रूम में जाते होंगे, देखते होंगे आपकी मम्मी भी आपका लाइव क्लास अटेंड कर रही है, तो आपका रिएक्शन? भैया हमेशा अटेंड करती हैं, वो देखते रहती हैं कब क्लास बंद हो रहा है कि घर में आएगा, ठीक है ना। मम्मी हमेशा देखते रहती है, वो भी वीडियो देखते रहती हैं, देखेंगे कि अब वीडियो बंद हो गया तो वीडियो बंद होने के लगभग पचास सेकंड चालीस सेकंड के बाद में हमको कॉल आता है, इस मोबाइल पे कॉल आता है कि कहाँ रह गया, अभी तक नहीं आया। तो वो इसीलिए देखते रहती हैं, चिंता ना करें आप लोग।
<laughs> चलिए धन्यवाद अर्जुन भारद्वाज सर, आप आ गए अच्छा हुआ, नहीं तो कल फट्टा। वाह, इंडिया का कोई अपना सिस्टम नहीं है फ्रांस के तरफ। ए भैया इंडिया में लोग तो कोना कोनी बोलते बोलते इतना ना बिगाड़ दिया है, नापी जोखी का तो बातें छोड़ दो। हाँ समझ रहे हो, त्रिकोण ये सब चीज बहुत सारा चीज है जो इंडिया में भी लोग किया होगा, लेकिन नाम नहीं दिया लोग, यही गलती कर दिया लोग, कोई सिस्टम दे देना चाहिए था। चलिए चलिए आगे पढ़ा जाए। ठीक है, क्या है, थोड़ा सा हमको एक्स्ट्रा पेज चाहिए तो हम एक बार पेज ऐड कर लेते हैं, नहीं तो पेज खत्म हो जाएगा। डुप्लीकेट कर ले हम, पेज और ऐड करना होगा हमको। हाँ, ये बहुत सारा चीज पढ़ाना है आप लोगों को, हमको लगा है कम में काम चल जाएगा। चलिए स्टार्ट कर देते हैं। ठीक है, चलिए देखिए, मान के चलिए सर्कुलर सिस्टम है, इसका नाम क्या नाम है, सर्कुलर सिस्टम। तो मान के चलिए कि एक सर्कल है यहाँ पे, एक सर्कल है यहाँ पे, क्लियर। और इस सर्कल में हम कहते हैं कि यहां पर सेंटर है। देखो तो सेंटर सही है भाई, गुड, वेरी गुड। यहां पर एक सेंटर है, ठीक है, एक सर्कल है, सर्कल के बीच में एक सेंटर है। इस सेंटर से होके जाता हुआ हम एक डायमीटर खींच लेते हैं, सेंटर से होके जाता हुआ डायमीटर। अब देखिए ध्यान दीजिएगा, ये जितना बड़ा रेडियस है आर, जितना बड़ा रेडियस है आर, उतना ही बड़ा, मान के चलिए कि जैसे फॉर एग्जांपल हम इसको मेजरमेंट कर लेते हैं अपने आईडी कार्ड से, हाँ ये तो निकालना पड़ेगा जी, निकल जाएगा। हम अपने आईडी कार्ड से ही इसका मेजरमेंट कर लेते हैं, ठीक है ना। जैसे मान के चलिए यहां से यहां तक हो रहा है ऐसे, जितना बड़ा रेडियस होगा, जितना बड़ा, उतना ही बड़ा यहां पर घुमा देना है, यहां से ऐसे। और मान के चलते हैं कि यहां पर आ रहा है, यहां पर, ठीक है, जैसे वहां पर जा रहा है, पहन ले इसको ना, तो देखेंगे तो बिगड़ गया जी, ठीक है, यहां आर है, तो देखिए ये जो है ना, ये यहां से यहां तक अगर हम आर ले लें, ध्यान दीजिएगा, और इसको मिला दें, जितना बड़ा ये रेडियस है उतना ही बड़ा अगर आर्क काट लें तो यहां का जो एंगल होगा इसे वन Radian बोला जाएगा। यहां के एंगल को वन Radian बोला जाएगा, वन Radian. फिर से सुनिए, जितना बड़ा रेडियस है अगर उतना ही बड़ा आर्क कट कर दें, आर्क, तो जितन जो मिलाने पर एंगल बनेगा ना, इसको वन Radian बोला गया है, वन Radian. चलिए एक तरह से और समझाते हैं इसको, एक तरह से और समझाते हैं इसको, तरीका है एक और समझाने का। मान लीजिए कि ये यहां से यहां तक वन सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर है, एक मीटर है, एक किलोमीटर है, I don't care, एक है एक, और यहां से यहां तक भी वन सेंटीमीटर है, वन सेंटीमीटर। तो जो यहां पर एंगल बनेगा ना, ये वन Radian होगा। क्या होगा? वन Radian हो जाएगा, वन Radian. ध्यान दीजिएगा, अगर हम इसको और घुमा दें इस साइड में, इतना ही बड़ा वो और कट कर ले तो क्या हो जाएगा? वन Radian और हो जाएगा, वन Radian हो जाएगा, वन Radian. इतना ही बड़ा और घुमा दे यहां पे तो वन Radian और हो जाएगा। ये जो बचा हुआ एंगल है ना, इतना दूर, ये जो एंगल बच रहा है, इसका वैल्यू है 0.14 Radian. मतलब ये 100%, ये 100%, ये 100% और ये 14%, थोड़ा सा बचा हुआ है, थोड़ा सा बचा हुआ है। तो अगर देखा जाए बाबू लोग, तो एक तरफ कितना एंगल बनता है? एक तरफ कितना बनता है जी? 180 Degree, 180 Degree. और Radian में 1 radian plus 1 radian plus 1 radian plus 0.14 radian. अगर हम जोड़ दें तो 180 degree is equals to three, एक दो तीन, three point one four radian. तो 180 degree is equal to 3.14 किसका वैल्यू है? पाई का, तो पाई Radian आ जाता है, पाई Radian. इसीलिए पाई को 180 बोला जाता है, इसीलिए पाई को 180 बोला जाता है, याद रखिएगा। पाई is equal to 180 degree, इसीलिए, क्योंकि ये जो वैल्यू है ना, ये ऐसे ही आता है।
One radian, one radian, one radian, जितना बचा वो कितना है? 0.14 Radian. आधा से भी कम है कि देखो ये कितना चौड़ा है, ये कितना चौड़ा है, तो आधा होता तो 0.5, उससे भी आधा होता तो 0.25, और उससे भी कम है तो 0.14, बहुत कम हो गया। इसीलिए 180 degree is equals to pi बोलते हैं। 180 Degree में पाई होता है। अगर हम 180 को 90 कर दें, 90 Degree दो से भाग दे दें तो 90 आ जाएगा, तो इसमें क्या हो जाएगा? पाई बाई टू Radian, मतलब वन राइट एंगल, 90 Degree को एक राइट एंगल बोलते हैं ना, तो one right angle, one right angle equals to pi by two radian. One right angle equals to pi by two radian. लिख डालिए तो इसको, लिख डालिए तो भाई सब लोग इसको, पाई बाई टू Radian, ठीक है ना। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। <laughs> एक बच्चा जी लिखे हुए हैं, आप वर्ल्ड फेमस हो गए हैं, आपके क्लास मिलोन मस्त, मोदी जी, योगी जी, लालू जी सबको ही आ रहा है। सही बात है, अब सब डुप्लीकेट से हमको काम चलाना पड़ेगा। <laughs> ठीक है, एक बार और बता देते हैं किंग्स वाले भैया, एक बार और बता देते हैं निश्चित। ओके ओके ओके, ठीक है, एक बार और समझ लीजिए आप लोग। देखिए क्या होता है, एक कोई सर्कल है, अगर उस सर्कल में सर्कुलर सिस्टम इसीलिए इसका नाम पड़ा, अगर यहां पर सेंटर है तो इसको रेडियस बोलेंगे। इतना ही बड़ा अगर रेडियस के बराबर यहां से हम आर्क कट कर लें, आर्क इतना ही बड़ा, तो ये जो है ना इसको वन Radian बोला जाएगा। क्लियर? अगर इतना ही बड़ा रेडियस और काट लीजिए तो ये भी वन Radian हो जाएगा। इतना ही बड़ा रेडियस और काट लीजिए तो ये भी वन Radian हो जाएगा। जो बचा हुआ है ना ये 0.14 है, मतलब रेडियस का हाफ होता तो 0.5 बोलते, आधा होता तो उसका भी आधा होता तो 0.25 बोलते, वन का हाफ 0.5, उसका हाफ 0.25, लेकिन 0.25 से भी कम है 0.14।
तो 0.14 Radian. ये पूरा एंगल कितना बनता है? ये वाला एंगल 180 Degree, 180 डिग्रीज। तो 1 2 3 और 3.14 Radian, तो 180 Degree इक्वल्स टू 3.14 किसका वैल्यू है? पाई Radian. दोबारा समझाएं, समझ में आ गया? पाई Radian बोलते हैं, समझ में आ रहा है बाबू? Pi Radian. तो इस तरीके से तीनों सिस्टम हम आप लोगों को पढ़ा दिए, तीनों सिस्टम पढ़ा दिया गया कि कौन कौन से सिस्टम से एंगल का मेजरमेंट होता है, कौन कौन से system, sexagesimal system, centesimal system and circular system. Sexagesimal system जो है ब्रिटिश सिस्टम, उसमें Degree में मेजरमेंट करते हैं। सेंटेसिमल सिस्टम जो है वो फ्रेंच सिस्टम है, वहां पर ग्रेड में मेजरमेंट करते हैं। और जो सर्कुलर सिस्टम है वो एसआई सिस्टम है, वहां पर Radian में मेजरमेंट किया जाता है। Radian में पाई जरूर रहेगा, बस इतना याद रखिएगा। Radian कभी भी डेसिमल में नहीं हो सकता है, इसमें पाई जरूर रहेगा। चलिए, तो एक बार सभी बच्चा लोग ऑल क्लियर लिख दीजिए, ऑल क्लियर लिख दीजिए, तब हम क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। ऑल क्लियर लिख दीजिए, तब हम क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। आप लोग का सही है? ओके, चलिए, वेरी गुड वेरी गुड। हाँ जी, एक बार और बता दिए भैया जी, आप बोले हम ना बताएं। Okay okay, thank you thank you thank you Elon Musk, चार बार ऑल क्लियर। ठीक है निशांत भैया, आपको समझ में आ गया है जी? ओके, एसी चलाइए, गर्मी लग रहा है। एसी चल रहा है लेकिन उधर जा रहा है ना, अगुआ वाला बेंचों पे हवा जा रहा है, हमारे तरफ कौन सोचता है। ओके ओके, चलिए स्टार्ट किया जाए। टॉपिक होगा एग्जाम्पल्स। टॉपिक अब डालिए एग्जाम्पल्स, ढेर सारा एग्जाम्पल पढ़ा जाएगा अब। Question number one, first number question है। क्वेश्चन नंबर वन, पहला नंबर क्वेश्चन है। देखिए पहले हम समझा रहे हैं, उसको समझ लीजिए, उसके बाद में हम लोग क्वेश्चंस को देख लिया जाएगा, अलग-अलग क्वेश्चंस को सॉल्व कर लिया जाएगा। मान लीजिए हमें कोई एंगल देगा, देगा convert, convert 20.5 degree into T M S. T M S बोलते हैं मालूम है किसको? Degree minute second, degree minute second में डीएमएस बोलते हैं, Degree मिनट सेकंड में कन्वर्ट कीजिए। Convert 20.5 degree into DMS, degree minute and second. मतलब ये जो डेसिमल है, हम बोले ना आपको, वो डेसिमल काम नहीं करता है, डेसिमल नहीं रहना चाहिए एंगल में, तो हमें डेसिमल को हटाना होगा। तो हम जब यहाँ पे सॉल्यूशन करेंगे तो हम लिखेंगे गिवन, जो हमारा गिवन है क्या है, 20.5 Degree. पहले हम खूब अच्छे से इसको समझते हैं। हम चाहें तो 20 Degree को अलग और 0.5 Degree को अलग लिख सकते हैं। जो होल नंबर है उसे अलग कर दिए और जो डेसिमल है उसको अलग कर दिए। तो एक बात बताइए, अभी अभी आप लोग पढ़े हैं कि वन Degree में 60 मिनट होता है, एक Degree में 60 मिनट होते हैं, तो 0.5 Degree में कितना मिनट होगा? जल्दी बोले तो कमेंट बॉक्स में, 0.5 Degree में कितने मिनट्स होंगे? फास्ट फास्ट। नहीं बाबू, कल के क्वेश्चन में, टेस्ट में डीपीपी से क्वेश्चंस नहीं रहेंगे। कल टेस्ट में हम इतना बनाएंगे कि ओएमआर बोलेगा बस करो। <laughs> चलिए, very good very good very good, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। बैटरी रिचार्ज हो जाएगा, इसका वीडियो मत चलाइए, हमारा मोबाइल बैठ गया है पूरी तरह से। चलिए, ये थर्टी मिनट बोल रहे हैं भैया लोग, बहुत बढ़िया, सही है आपका। लेकिन थर्टी मिनट कैसे आया है वो सुनिए। देखिए क्या कीजिएगा, आप सुनिए दोबारा से क्या कीजिएगा। होल नंबर को अलग लिख दीजिएगा, ट्वेंटी Degree प्लस दे दीजिएगा, और ये जो डेसिमल है ना इसको अलग लिख के सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा। पहली बार सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो मिनट में होगा, दूसरी बार मल्टीप्लाई करेंगे तो सेकंड में होगा। अब देखिए तो डेसिमल हटाएंगे तो टेन आएगा, ये जीरो इसको खाएगा और क्या बनाएगा, twenty degree plus thirty minute, that is twenty degree thirty minute, एक साथ लिख देंगे ट्वेंटी Degree थर्टी मिनट। नहीं, मिनट अलग रहेगा, सेकंड और ये Degree अलग रहेगा, ऐड नहीं करते हैं। ट्वेंटी Degree थर्टी मिनट्स, पहला पहला एग्जाम्पल लिखे और इसको लिखने के बाद में दूसरा एग्जाम्पल बनाएं। सब लोग बना के जल्दी से आंसर करें तो।
Thirty five point two degree, thirty five point two degrees. Modi ji गलत जवाब दिए हैं। अच्छा बारह मिनट बोल रहे हैं मोदी जी, गलत बात है भाई। Good good good, very good. जल्दी बनाएं सब लोग, बनाने के बाद ही आंसर करें। Very good very good very good. अरे भाई इसका तो सही आंसर है जी, बहुत बढ़िया। हाँ हाँ, एक आदमी बढ़िया से लिखा है, प्रियंका गुप्ता नाम की जो लड़की है वो बढ़िया से लिखी है, thirty five degree twelve minute, ये आंसर लिखना है my dear फूल्स, ये आंसर लिखना है। हाँ हाँ, निखिल कुमार, अमन यादव, बहुत बढ़िया। वो डैश आता है आप लोग के जो कीपैड है ना, कीपैड उसमें डैश आता है, लिख सकते हैं आप लोग। बहुत अच्छे बहुत अच्छे। सिर्फ मिनट नहीं बताना है भाई, पूरा वैल्यू लिखना है, पूरा वैल्यू लिखना है। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, गुड। चलिए तो अगर हम इसको सॉल्व करें तो हो जाएगा ना thirty five degree plus zero point two into sixty minute, decimal हटाएंगे टेन आएगा, इसको इसको खा जाएगा, थर्टी फाइव degree और सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व मिनट। ये हुई ना बात, बहुत अच्छे। चलिए थर्ड नंबर क्वेश्चन यहीं पे हो जाए, जगह है यहाँ पे, थर्ड नंबर क्वेश्चन हो जाए ना, thirty point two five degree बनाए तो thirty point two five degree, thirty point two five degrees. अच्छा फ्यूचर देखते हैं इसीलिए बहुत पहले ही बता दिए। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, काफी लोग आंसर कर रहे हैं। ठीक है ठीक है ठीक है, बहुत अच्छे।
केमिकल रिएक्शन से क्या क्या पढ़ना होगा, बस ये चीज पढ़ लीजिए कि कौन सा रिएक्शन किस टाइप में आएगा ना, टाइप ऑफ रिएक्शन पढ़ लीजिए, उसमें थोड़ा सा हेल्प कर मिल जाएगा आपको, ठीक है ना। ओके ओके, हम भी बना देते हैं भाई, बहुत अच्छी बात है, क्वालिटी चेंज। चलिए good. Thirty degrees plus zero point two five into sixty minute, ये हटेगा हंड्रेड आएगा, ठीक है ना। जीरो जीरो कैंसिल, पांच से दो बार में, पांच से पांच बार में, दो से तीन बार में, तो थर्टी डिग्रीज फाइव थ्री जा फिफ्टीन मिनट। बहुत अच्छे, बहुत लोगों का सही है भाई, वेरी गुड। चलिए अगर मान लेते हैं कि अभी भी डेसिमल बच गया, तब उसको सेकंड में कन्वर्ट करेंगे, फिर से सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे। अगर अभी भी डेसिमल बच गया तो दोबारा फिर से उसको मल्टीप्लाई कर देंगे। देखिए fourth number question, fourth number question देखें, हाँ twenty three point two two five degree, three digit में है ये, अच्छे से सॉल्व करेंगे। Twenty three point two two five degrees, twenty three point two two five degrees. आराम से बनाइए, गलती नहीं करना है, आराम से बनाइए, मिस्टेक नहीं करना है। गुड, आप लोगों से बना। इसीलिए ना आप लोग जब बैच में पढ़ते हो तो हम बार बार बोलते हैं घबराए नहीं आप लोग, हम शुरू से जो भी चीज पढ़ाएंगे ना बहुत बढ़िया से समझ में आएगा। बीच में क्लास जो बच्चे ज्वाइन करते हैं ना उनको घबराहट हो जाती है कि क्या पता मास्टर साहब का पढ़ाया हुआ समझ में आएगा कि नहीं आएगा। आएगा भाई आएगा, थोड़ा टाइम दीजिए। चलिए तो हम थोड़ा सा टाइम दे दें। हाँ जी, twenty three degree plus zero point two two five into sixty minute.
डेसिमल हटेगा, वन थाउजेंड आएगा, जीरो जीरो को खाएगा, पच्चीस से नौ बार में, पच्चीस से चार बार में, इससे दो बार में, इससे तीन बार में, तो नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, यस और नो? तो हो जाएगा ट्वेंटी थ्री degree प्लस टू से ट्वेंटी सेवन को काटेंगे थर्टीन पॉइंट फाइव मिनट, तो ट्वेंटी थ्री degree प्लस इसको अब अलग करेंगे थर्टीन मिनट प्लस जीरो पॉइंट फाइव, फिर इसमें से अलग हुआ, फिर से सिक्सटी से मल्टीप्लाई, अब की बार सेकंड होगा, डेसिमल हटेगा, जीरो कैंसिल, क्या आया ट्वेंटी थ्री degree थर्टीन मिनट और थर्टी सेकेंड आया है जी, आया है। डबल करना था, डबल दो बार इसको सॉल्व करना था क्योंकि डेसिमल अभी हमारा बच गया था। अगर डेसिमल बच गया है तो दोबारा से सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे, दोबारा से सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे। क्लियर है? देख ले एक बार ऑनलाइन स्टूडेंट्स आप लोगों को। बहुत बढ़िया, कुछ लोगों का सही है जी। अरे वाह, बी बैच में क्लास में बॉटल लाना पड़ेगा। काहे के लिए बॉटल लाना पड़ेगा जी? आप लोग तो खुद ही सीसी के बॉटल हैं ना जी। सीसी मैंने चाणक्य क्लासेस। अरे वाह, आपका सही है। हम लोग का आईडी कार्ड कब मिलेगा, फैजल जी पूछ रहे हैं। मिलेगा, बहुत जल्दी से आईडी कार्ड मिल जाएगा। देखिए ना हमारा बन गया है, ठीक है ना, आप लोग का भी मिलेगा, करते हैं व्यवस्था। चलिए वेरी गुड। अब degree वाला बात खत्म हो गया, अब थोड़ा ग्रेड का बात कर लिया जाए। ग्रेड का फिर एक क्वेश्चन बस ग्रेड से, कि ग्रेड पे ज्यादा क्वेश्चंस नहीं आते हैं। फाइव नंबर क्वेश्चन, आप लोग ट्वेंटी फाइव पॉइंट ना और टू फाइव ये ग्रेड है, इसको आप जीएमएस में कन्वर्ट किए। जीएमएस समझते हैं ना, ग्रेड मिनट सेकंड। एक ही क्वेश्चन इसमें, क्योंकि इस पे ज्यादा क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते हैं। बनाए तो जल्दी से। ग्रेड है, ग्रेड सेम वैसे ही सिक्सटी से ही मल्टीप्लाई होगा, सिक्सटी साठ से ही मल्टीप्लाई होगा, बस वहां degree था और यहां पर ग्रेड रहेगा, बस उतना ही डिफरेंस होगा। वहां degree था और यहां पर ग्रेड रहेगा।
आईडी कार्ड में जैसा फोटो नहीं ना रहेगा। भाई आपका फोटो पहले आपको दिखा देंगे जी ना, बोटुकेन गेमिंग, पहले हम आपका आईडी कार्ड आपको दिखा देंगे, आधार कार्ड जैसा फोटो नहीं डलवाने देंगे, ठीक है ना। हाँ एक बात है, जो आ, जो आप लोग अपना फोटो दिए होगे यहाँ पे फॉर्म में, फॉर्म भरते टाइम वही फोटो आएगा, याद रखिएगा। तो या तो कल के कल फोटो चेंज करवा लीजिए, और नहीं तो आईडी कार्ड एक बार जो निकल गया ना तो भैया जी दोबारा चेंज नहीं होगा, याद रखिएगा। Okay okay okay, very good, ठीक है, देख लेते हैं। चलिए 25 grade plus 0.25 into 60 minute, decimal हटाएंगे 100 आएगा, 25 से 4 बार में, 4 से 15 बार में कट गया, that is, देखो चूहा भाग रहा है, हाँ, तो दैट इज 25 ग्रेड और 15 मिनट, ये हो जाएगा आंसर। क्लियर है? वेरी गुड। किनका किनका सही है आप लोगों में? अरे वाह, गुड, बहुत अच्छे। <laughs> एक बच्चा जी लिखे हुए हैं चाणक्य क्लासेस का टी शर्ट भी मिल जाता तो मजा ही आ जाता। ए भैया जी फीसवा कितना बढ़ जाता है ये समझ रहे हैं? हाँ एगो तो कम किया गया है। और रही बात टी शर्ट की, तो अगले साल देखा जाएगा, कोचिंग का बजट अभी कम चल रहा है, ठीक है ना, सर बड़ी लोन में है, ठीक है। <laughs> हाँ ऑनलाइन वालों को दे दिया जाएगा, ठीक है ना, बिल्कुल दिया जाएगा। अब क्वेश्चन प्रैक्टिस कराना है ना तो देखा जाता है थोड़ा सा। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, रहने दिया जाए इसको। चलिए अब थोड़ा सा आराम से यहाँ से ध्यान देना है। अब हम पढ़ाने जा रहे हैं कन्वर्जन, आप लोगों को कन्वर्जन एक नया टॉपिक है, इसमें लिखेंगे टॉपिक कन्वर्जन, कि कन्वर्जन कैसे होता है। मतलब ये कि दिया हुआ है Degree, दिया हुआ है ग्रेड और दिया हुआ है सर्कुलर सिस्टम। तो Degree से ग्रेड में, ग्रेड से Radian में, Radian से ग्रेड में, ग्रेड से Degree में, Degree से Radian में और Radian से Degree में। ये कैसे कन्वर्ट होता है? सबको आपस में कन्वर्ट करना है। दे देगा 20 Degree, ग्रेड में कितना होगा? दे देगा इतना ग्रेड, Degree में कितना होगा? दे देगा इतना Radian, Degree में कितना होगा? तो इनको अब आपस में कन्वर्ट करने के लिए फॉर्मूला पढ़ेंगे। पता है ऐसा ही फॉर्मूला आप लोग नाइन्थ क्लास में टेम्परेचर में पढ़े थे, टेम्परेचर सेक्शन में। जब आप लोगों को मैटर्स इन our surrounding पढ़ाया गया था तो टेम्परेचर सेक्शन में आपको एक फॉर्मूला मिला था जिसमें सी बाई फाइव था, F minus thirty two by nine था और K minus two seventy three by five था। ये फॉर्मूला आपको टेम्परेचर कन्वर्जन के लिए पढ़ना था, ये टेम्परेचर कन्वर्जन के लिए ये फॉर्मूला पढ़ना था। उसी तरीके से यहां पर एंगल का कन्वर्जन करना है, एंगल कन्वर्जन, ठीक है, एंगल कन्वर्जन के लिए पढ़ना है। तो खूब बढ़िया से, चिंता नहीं करना है, आराम से इसको समझने की कोशिश करनी है। क्लियर कि कैसे इसे कन्वर्ट किया जाता है। हम वन राइट एंगल लेके चलते हैं, वन राइट एंगल, एक राइट एंगल की पढ़ाई करते हैं यहां पर, वन राइट एंगल। एक बात बताइए आप लोग, अगर वन राइट एंगल लें तो Degree में कितना होगा? 90 Degree. ग्रेड में कितना होगा? 100 ग्रेड। और Radian में कितना होगा? Pi by two radian, pi by two radian. तो ये हो गया वन राइट एंगल में ये तीनों 90 Degree, 100 ग्रेड और पाई बाई टू Radian, ये तीनों आपस में इक्वल हैं। वन राइट एंगल के लिए राइट ईटी है, ये तीनों आपस में इक्वल हैं। तो अब इसका एक शॉर्टकट तैयार कर रहे हैं। शॉर्टकट Degree है ना, भाई Degree है, इसको D by D by ninety कर दें, ये ग्रेड है, इसको जी बाई हंड्रेड कर दें, ठीक है, और ये पाई बाई टू Radian है तो इसको C by pi by two कर दें, तो टू चला जाएगा ऊपर, क्या बनेगा? D by ninety equals to G by hundred I equals to two ऊपर चला गया, टू सी बाई पाई। ये हो गया हमारा कन्वर्जन का फॉर्मूला। लिख लेंगे जल्दी से।
ये ही अब आप लोगों को सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करने में हेल्प करेगा। ये हो गया हम लोगों का कन्वर्जन का फॉर्मूला। ये शॉर्टकट तैयार किए हैं, कैसे? Degree था ना तो Degree के नीचे उसके वैल्यू को डाल दिए, ग्रेड था तो ग्रेड के नीचे उसके वैल्यू को डाल दिए, और सर्कुलर सिस्टम था तो सी के नीचे उसके वैल्यू को डाल दिए। तो ये पाई बाई टू है तो टू पलटी मारेगा ना, डिनोमिनेटर है, जब डिनोमिनेटर में भी डिनोमिनेटर हो तो न्यूमरेटर बन जाता है, तो ये चला गया ऊपर तो टू सी बाई पाई हो गया। तो ये हमारा कन्वर्जन का फॉर्मूला आ गया, कन्वर्जन का फॉर्मूला आ गया। क्लियर है? व्यवस्था किया जाए डबल माइक का ना, डबल माइक का व्यवस्था करवा रहे हैं, ठीक है ना। तब एक और सर रहेंगे, दो आदमी मिलके हम लोग आराम से डिस्कशन करेंगे क्वेश्चंस का। इलॉन मस्क पैसा दे देंगे सर पूरे स्टूडेंट्स का। अरे भाई कहाँ थे आप? <laughs> चलिए ओके, हो गया हो गया भाई। <laughs> एक आदमी लिखे हुए हैं मोदी जी हम लोन माफ करवाते हैं, करवाइए जल्दी। ये कौन लिखा है स्मार्ट बोर्ड कब? एसएसटी क्लास में स्मार्ट बोर्ड कब लगेगा? देखो भाई, अगर किसी को आप लोगों में से विश्वास नहीं है तो कल आके हमसे परचेजिंग बिल जो होता है ना वो देख लीजिए आकर के। काफी टाइम हो गया है लेकिन वो लोग अभी तक डिलीवरी नहीं दे पाए हैं। वो लोग जैसे ही यहाँ पे भेज देंगे हमको तो एक दिन लगेगा लगवाने में ना, एक दिन क्या दो चार घंटा लगेगा। आपको ऐसा लगता है कि हम मतलब कोई चीज क्लास में व्यवस्था बढ़ानी हो तो हम कमी करेंगे? हाँ, अभी आप लोगों ने बोला था एसी लगवाने के लिए, लग गया कि नहीं लग गया? आप लोग बोलो। माइक बोले माइक लगा गया। उस दिन बोले थे कि एसी एक्स्ट्रा लगवा देंगे, मजाक में बोले थे, लगवा दिए कि नहीं एक एक्स्ट्रा एसी? हाँ, माइक बोले थे, लगा कि नहीं लगा? अभी बाहर जो गली था हम लोग के यहाँ, उसमें एक चारों तरफ फुल्ली टाइल्स मार्बल लगा हुआ है पूरे इंस्टीट्यूट में, बाहर के गली में नहीं था। देख रहे हो आज सुबह से तोड़ा रहा था कि नहीं तोड़ा रहा था, पूरा उसमें भी टाइल्स करवा रहे हैं। तो आप लोग चिंता ना करें, हम व्यवस्था में कमी नहीं करेंगे, ठीक है ना। ऑर्डर हो गया है, भेज देता। अगर अपना घर का होता ना तो अपने से रात में बैठ के बना के लगा दिए रहते। हाँ, नहीं है अपने घर का मेरे भाई। चलिए स्टार्ट किया जाए कहानी को, ठीक है।
हाँ, लेकिन बहुत जल्द आ जाएगा, ठीक है ना, बहुत जल्द आ जाएगा, चिंता नहीं कीजिए। हमारा, हम फोन करके अभी ना निकलते हैं क्लास से तो सुनिए, सुनाते हैं बढ़िया से वो लोग को, ठीक है ना। मैंने सुनाने का मतलब वो लोग को बोलेंगे भैया जी भेज दीजिए ना, हाथ जोड़ रहे हैं, बचवा सब हमको परेशान किया हुआ है, क्या पता कहीं दुख सुन के हमारा भेज दिए सब जल्दी ना। चलिए स्टार्ट किया जाए। फिर से एग्जाम्पल चलेगा, फिर से एग्जाम्पल चलेगा, एग्जाम्पल्स याद रखिएगा। ग्रेड अगर होगा, सुन लीजिए फिर से सब लोग, अगर कभी भी फॉर्मूले में, ए, कहने गया जी, ग्रेड दिया होगा तभी ये फॉर्मूला लगाएंगे। अगर ग्रेड नहीं होगा किसी भी कन्वर्जन में तो ये फॉर्मूला नहीं लगाएंगे, उसके लिए एक शॉर्टकट सिखाएंगे हम आपको, ठीक है ना, उसके लिए एक शॉर्टकट सिखाएंगे। अगर किसी में भी कन्वर्जन में ग्रेड होगा तभी ये फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, नहीं तो ये फॉर्मूला अप्लाई नहीं करेंगे। चलिए एग्जाम्पल नंबर वन, मान लीजिए हमको दिया हुआ है कि 45 Degree है, आप इसको ग्रेड में कन्वर्ट करो, ग्रेड में, ग्रेड में कन्वर्ट करो। तो हम क्या करेंगे, फॉर्मूला उठाएंगे कि इसमें ग्रेड है, अगर ग्रेड है तो फॉर्मूला उठाएंगे, क्या है, since degree by 90 is equals to grade by 100। ये 90 तनी सुंदर लिख देते हैं। तो Degree में दिया हुआ है 45, तो अगर 45 यहां पे लिख दे भैया लोग, तो 45 by 90 is equals to G by 100। 45 से 2 टाइम्स में और 2 से 50 टाइम्स में, तो G is equals to 50 grade. This is the answer. यही आंसर आप लोग आया है, यही आंसर हो जाएगा। देखिए फॉर्मूला यूज तब करेंगे ना, फॉर्मूला यूज तब करेंगे जब ग्रेड दिया हुआ हो, उसमें ग्रेड दिया हुआ हो। एक क्वेश्चन हम आपसे पूछते हैं, बताओ तो भाई, आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछते हैं, बताइए तो जल्दी से, ठीक है ना। Question number two, red pen, question number two, ठीक है। 60 grade is equals to how much degree, बनाए तो जल्दी से। 60 ग्रेड में कितना Degree होगा?
अच्छा, मेरे रूम में ब्लैक बिल्ली आ गई जो परेशान कर रही थी। आपको कहानी याद है जी अभी तक? हमको नहीं लगता था आप शायद पिछले सेशन वाला स्टूडेंट हो, है ना। बहुत इंटरेस्टिंग कहानी थी यार, कहानी नहीं रियल स्टोरी है। हाँ। <laughs> चलिए धन्यवाद। 54, वेरी गुड। गौतम गेमी हम स्मार्ट बोर्ड का डिलीवरी जल्दी करवाते हैं, वेरी गुड, प्रबंध करवाते हैं। देखिए एक से एक लोग हैं भाई, कहाँ थे ये लोग अभी तक? हाँ? देखिए D by ninety is equals to G by hundred, तो D by ninety is equals to G दिया है ना, तो सिक्सटी बाई हंड्रेड, एक जीरो इसको खा जाएगा, एक जीरो उसको खा जाएगा, D is equals to six nine जा फिफ्टी फोर degree आंसर। किसे से सही है जी? वेरी गुड। नहीं बना, नहीं समझ में आ रहा है, क्लियर है ना आप लोगों का? तो क्लियर होगा भाई, डोंट वरी। चलिए तो क्वेश्चन नंबर टू था ये, देख लेते हैं आप लोगों का आंसर भी हम। बहुत बढ़िया, सब लोग 54, 54, 54, 54, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। चलिए एक और हो जाए। क्वेश्चन नंबर थ्री, 54 ना ग्रेड, सॉरी degree, 54 degree को तो बता ही दिए हैं, इसको चेंज कीजिए। 70 grade equals to how much degree? 70 grade equals to how much degrees? Degree में दिक्कत हो रहा है ना, degree टू ग्रेड में, ग्रेड टू degree में हो गया। 70 ग्रेड का कितना degree बनेगा? आई लगा कार्ड लगा के पढ़ाने में कितना मजा आ रहा है, हम लोग को भी लग रहा है आज स्कूल के स्टूडेंट हो गए हैं ना जी। हाँ? <laughs> चलिए तो 70 ग्रेड है ना, तो D by ninety is equals to seventy by hundred, एक दो तीन चार cancel, D is equals to sixty three degree. देखिए तो कितना सुंदर क्वेश्चन हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर, ये फोर नंबर क्वेश्चन इंटरेस्टिंग है, जल्दी से आप बताइए। सिक्सटी ना Sixty grade equals to how much radian? Sixty grade equals to how much radian? बहुत बड़ा वैल्यू आएगा, घबराइएगा मत, बहुत बड़ा वैल्यू आएगा। तिरसठ Degree. अच्छा manmitshrivastva <laughs> ठीक है ठीक है ठीक है, बहुत बढ़िया। इसे बनाइए तो जल्दी से। पाई बाई थ्री। ए भाई ग्रेड है, ग्रेड ध्यान से देखिए, ग्रेड है, Degree नहीं है, ग्रेड है। देख लीजिए एक बार, देख लीजिए आप सब, चिंता ना करें। फॉर्मूला क्या है? D by ninety equals to G by hundred equals to two C by pi. तो ग्रेड मतलब ये और Radian मतलब ये, मतलब इन दोनों को उठवा लेना है। तो G by hundred equals to two C by pi. तो जी के जगह पे sixty by hundred equals to two C by pi. ये जीरो कैंसिल, ये टू से कितना हो जाएगा? थ्री हो जाएगा। तो हो जाएगा three pi ten C, ten C equals to three pi, तो C equals to three pi by ten radian. आया है? Three pi by ten radian होगा भैया लोग। काटने में थोड़ा अच्छे तरह से काटिए, कटिंग करते वक्त में, डिवीजन करते समय में। हाँ हाँ, ये हुई बात, जो सही आंसर होगा वही मेरा भी आंसर होगा। वाह जी वाह, three pi by ten, three pi by ten, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। कुछ लोग वीडियो को पहले लाइव कर लें, तो वीडियो को पहले लाइव कर लीजिए तो भाई, बहुत सारे बच्चों लोग का वीडियो लाइव नहीं चल रहा होगा। चलिए very good. Next five number question, five number question, pi by three radian equals to how much grade? बनाइए तो pi by three radian equals to how much grade?
How much grade? Fourth DPP का क्वेश्चन अभी सॉल्व करेंगे भाई, चिंता नहीं करें। और एक भैया जी पूछ रहे हैं डिकम्पोजिशन रिएक्शन में उसका कैटलिस्ट दिया होगा का? नहीं भाई, कैटलिस्ट दे देगा तो, तो कोई पहचान लेगा, कैटलिस्ट नहीं दिया रहेगा, ठीक है ना। आप सबको पहचानना होगा कि अगर आयरन सल्फेट है तो किसमें जाएगा, थर्मल डिकम्पोजिशन में। वाटर या NaCl तो किसमें जाएगा, इलेक्ट्रोलिटिक डिकम्पोजिशन में। और Br वाला जितना भी वो कहाँ जाएगा, वो फोटोलिटिक डिकम्पोजिशन में। तो आपको वो याद रखना होगा, ठीक है। बहुत अच्छे, देख रहे हैं आंसर्स आ रहे हैं आप लोगों के। <laughs> एक बाबू लिखे हुए हैं कि भैया से क्वेश्चन पेपर के लिए बात हो गया है, बढ़िया है, सेटिंग हो गया है क्वेश्चन पेपर का। <laughs> अभी क्वेश्चन सेट ही नहीं हुआ है भैया जी। कल टेस्ट होता है ना, तो आज रात में क्वेश्चन सेट होता है, ठीक है ना। हम किसी पे विश्वास नहीं करते हैं। हाँ, और आप लोग, आप लोग आते हुए देखिएगा गरम गरम पेपर रहता है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। <laughs> लिख रहा है मोए मोए। <laughs> ये पता ना कौन लैंग्वेज चला दिया है। हाँ, देख रहे हैं उस पे गाना आ गया है। बताइए, एक से एक बेरोजगार लोग हैं भाई इस दुनिया में। हम भी बेरोजगार हैं, चिंता का बात नहीं है। रोजगार नहीं लगा तो आके ट्यूशन पढ़ा रहे हैं। जौना दिन नौकरी हो गया ना, बस उसी दिन भाग जाएंगे यहाँ से, ठीक है ना। अप्लाई किए हैं, ये जो बगल में एमजे के कॉलेज है ना, वहीं पर एगो प्यून का वैकेंसी आया था, तो अप्लाई भी कर दिए हैं और वहाँ के एगो आदमी से सोर्स भी लगाए हुए हैं। देखिए ना, खाली जॉब लग जाए हमारा। फिर देखिए <laughs> तो यहाँ पे G by hundred equals to two C by pi है, तो G by hundred equals to two by pi और सी मल्टीप्लाई, तो उसके जगह पे pi by two, sorry pi by three ना है जी, पाई बाई थ्री, तो ये इसको खा जाएगा, तो जी इजकल्स टू हंड्रेड ऊपर चला गया, टू इंटू हंड्रेड टू हंड्रेड, और नीचे कौन है, थ्री। ग्रेट, वेरी गुड।
200 बाई थ्री ग्रेड आ रहा है, 200 बाई थ्री ग्रेड आ रहा है। चलिए ये काफी बच्चा लोग का सही है, बहुत बच्चा लोग का सही है, ये बहुत अच्छी बात है ये। <laughs> हाँ भाई लाइट गेमर्स पार्टी मिलेगा, मिलेगा पार्टी, ठीक है ना। वहाँ का ओनर मेरे घर काम करने आता है। <laughs> एक से एक नमूना है तो <laughs> लिखा है वहाँ का ओनर मेरे घर काम करने आता है। क्लास कब तक चल रहा है? आर्टिस्ट ऋषभ भैया जी क्लास अभी चलेगा, ठीक है ना, थोड़ा देर और अभी क्लास चलेगा, एक दो घंटा। मजाक कर रहे हैं यार, समझ में नहीं आया है, ठीक है एक तरह से और बताते हैं, रुक जाइए। एक भैया जी का कहना है कि समझ में नहीं आया, चलिए एक जगह पे और बताते हैं। कहिए ना भाई, हम तो बताने के लिए बड़ी उत्सुक हैं। G by hundred is equals to two C by pi, तो सी है मल्टीप्लाई, तो G by hundred is equals to two by pi, और सी ये Radian जो होता है ना वो सी का वैल्यू होता है, pi by three, pi cancel, G by hundred is equals to two by three, cross multiply three G, अब तो फाइव जी चल रहा है, is equals to two hundred, तो G is equals to two hundred by three G. क्या भैया अब समझ में आया ना? चिंता ना कीजिए, आप बस बोलिए तो सही। क्लियर है? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। अच्छा ठीक है, जल्दी ही खत्म कर देते हैं। क्या हाल है? वाह, आपका आईडी कार्ड कहाँ है? बिना आईडी कार्ड का घूम रहे हैं। अरे हैं मैथ वाले सर नहीं है वो, जनवे करते होंगे वो भैया जी हम लोगों के, बिना आईडी कार्ड का घूम रहे हैं क्लासरूम में। बताइए। आ देखिए वो इनको अभी तक आईडी कार्ड लेके घूम रहे हैं। नहीं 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 नहीं, नहीं। देखिए अभी तक आईडी कार्ड लेके घूम रहे हैं। <laughs> यही अगर डबल माइक होता ना तो ये भी क्लास लेते, बहुत अच्छा मैथ्स पढ़ा लेते हैं। चलिए आगे बढ़े। हैं? अब चिलगम चिल लिया जाएगा। चलिए अब हो गया क्लियर। अब बताते हैं अगर ग्रेड ना हो तो क्या करेंगे। सुनिए एकदम बढ़िया से एक बार ऑल क्लियर सभी बच्चा लोग लिख दीजिए तो तब हम अगला चीज पढ़ा दें। क्वेश्चन भरवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर सिर्फ आप लोग अगर एक और प्रोसेस समझ लीजिए तो। अब पढ़ाएंगे Degree को Radian में और Radian को Degree में, अब वही पढ़ाएंगे, Degree को Radian में और Radian को Degree में। हाँ पहचानता भी था, मित्तल सर हैं। <laughs> चलिए very good very good very good, पूरा क्लियर। वाह सरबजीत, अच्छा क्लास में कुछ क्लियर ही नहीं होता है, ऑनलाइन में पूरा क्लियर। सर प्रोफाइल में आप बहुत हैंडसम लग रहे हैं। अच्छा चलिए, ग्रेड ना हो तो Degree into pi by hundred. हाँ भाई, Degree into pi by hundred, very good Modi ji. बताइए, इतना पढ़े लिखे आदमी को लोग शिकायत करता है, हाँ? हम वो मोदी जी की बात नहीं कर रहे हैं, don't worry. चलिए याद रखिएगा, अगर Degree को Radian में और Radian को Degree में कन्वर्ट करना है तो याद रखिएगा कि अगर कभी Degree दिया है, जैसे दे दिया मान के चलिए 60 Degree, और अगर कहीं पर ग्रेड Radian दिया है, जैसे Radian दे दिया पाई बाई टू Radian, बस इतना याद रखिएगा। तो आपकी कहानी बस पाई is equals to 180 होता है, ये तो आप जानते हैं, पाई is equals to 180 होता है। तो जहां Degree होगा और Radian में कन्वर्ट करना, माने पाई में कन्वर्ट करना, Radian का मतलब ही होता है पाई। ऐसा कोई एंगल नहीं है Radian में जिसमें पाई ना हो, पाई के साथ ही Radian लिखा जाता है, ठीक है। तो अगर 60 Degree है और पाई में कन्वर्ट करना है तो क्या कीजिएगा, पाई को ऊपर रखिएगा और 180 को नीचे रखिएगा। और अगर पाई दिया हुआ है और Degree में कन्वर्ट करना है तो पाई को नीचे रखिएगा, 180 को ऊपर रखिएगा। अगर पाई लाना है तो पाई ऊपर रहेगा और पाई हटाना है तो पाई नीचे रहेगा, और 180 तो है ही वहां पर। पता है क्यों? क्योंकि 1 Radian का वैल्यू हो जाएगा, पाई नीचे चला गया 180 बाई पाई।
इसीलिए ये काम किया जाता है। तो अगर पाई लाना है तो पाई ऊपर 180 नीचे, और पाई हटाना है तो पाई नीचे 180 ऊपर। तो देखिए तो कितना हो गया, पाई बाई थ्री Radian, और कितना हो गया 90 डिग्रीज। कितना फास्ट बन गया ना, कितना फास्ट बन गया। एक एग्जाम्पल हो जाए, फाइव था, सिक्स नंबर एक एग्जाम्पल ले लिया जाए, सिक्स नंबर एक एग्जाम्पल लेते हैं। 45 Degree है, चलिए Radian में कन्वर्ट कीजिए फास्ट, Radian में कन्वर्ट कीजिए तो फास्ट भैया, पेन नहीं चल रहा, एक पेन दे दीजिए। 45 Degree है, Radian में कन्वर्ट कीजिए तो फास्ट, वेरी गुड। हो गया क्या ऑनलाइन वाले लोग का? अरे वाह, एक बार इक्विवेलेंट बता दीजिए, ऑल क्लियर। PbNO3 का whole twice, find the product. भैया जी इसका हीट थर्मल डिकम्पोजिशन कर दीजिए, इसका थर्मल डिकम्पोजिशन कर दीजिए, lead oxide plus lead oxide बन जाएगा, ठीक है ना, प्लस में NO2 plus में O2, lead oxide plus में NO2 plus में O2, तीन को प्रोडक्ट होता है इसका। Very good very good, pi by four, बढ़िया बढ़िया स्टूडेंट लोला दिया जी भैया। ओके ओके ओके, पाई लाना है तो पाई ऊपर 180 नीचे, चार बार में कट गया, pi by four radian. Very good. Seven number question, seven number question, हाँ, two pi by three radian, चलिए Degree में कन्वर्ट कीजिए, पाई हटाना है तो पाई नीचे रहेगा, two pi by three convert कीजिए तो भाई टू पाई बाई थ्री, हाँ माइक कल के कल आएगा, यहीं से लिया जाए कहीं से चल के। क्लियर है ना? अरे आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आ गया। अरे वाह जी वाह, 120 पैनल का स्पीकर दिस हो गया। पिछले साल बताए थे कि का जाने का का लिख रहा है लो। एक लड़का लिखा आपका दादाजी का भिंडी का खेती कैसा चल रहा है, इसको कैसे मालूम हमारे घर भिंडी का खेती हो रहा है? हैं?
<laughs> ए यहाँ का बच्चा कह रहा है सब हॉस्टल वाला, हाँ, कि पानी पटाने ये जाता होगा। बताइए जी, एकदम गलत बात है, नहीं बोलना चाहिए। हाँ, ये पानी पटाने नहीं जाते हैं, रखवाली करने जाते हैं। हाँ हाँ, कुदाल चलाने जाते हैं, एकदम गलत बात है ये। बहुत बढ़िया। चलिए पाई हटाना है ना, तो पाई को नीचे लेके चलते हैं, 180 को ऊपर, पाई पाई को खा जाएगा, 3 से 60 आ जाएगा, 62 जा 120 degree, very very good, सही है, 120 degree. देखिए ग्रेड याद रखिएगा, ग्रेड दिमाग में एकदम से याद कर लिया। अगर ग्रेड है तो फॉर्मूला से, ग्रेड नहीं है, ग्रेड अगर नहीं है, लेफ्ट राइट दोनों में से कोई ग्रेड नहीं है, जैसे इधर degree इधर Radian, कहीं ग्रेड है नहीं है। अगर ग्रेड नहीं है तो ट्रिक से बना सकते हैं आप आराम से, वैसे भी बन जाएगा। देखिए ना, इसको बना के दिखाते हैं, इसको बना के दिखाते हैं, 45 degree वाले को फॉर्मूले से भी बना के दिखाते हैं। 45 degree by 90, इधर टू सी बाई पाई, ठीक है ना, तो इससे कट गया 2, तो हो गया 1 by two is equal to two C by pi, cross multiply तो four C is equals to pi, तो C is equals to pi by four radian. देखिए तो आ गया कि नहीं आ गया? फॉर्मूला से भी आएगा, लेकिन ट्रिकी सॉल्व करेंगे हम लोग, ट्रिकी सॉल्व कर लेंगे तो जल्दी से बन जाएगा, ठीक है। चलिए तो अब आप लोग लिख दीजिए फाइनल, क्योंकि ये खत्म हो गया। हाँ, इसका कॉपी पे बैठ के लिख रहा है फाइनल। आप लोग लिखे तो बाबू फाइनल, खत्म हो गया कहानी। अभी डीपीपी होगा। <laughs> चलिए, हाँ 11 बज गया, अभी क्वेश्चन सेट नहीं हुआ है। फाइनल डेस्टिनेशन, अरे बड़ी खराब सीरीज है फाइनल डेस्टिनेशन का, 5 पार्ट में है, देखना मत, हॉलीवुड का मूवी है, डर से हालत खराब हो जाएगा। अगर जैसे स्टार्टिंग में कितना ना काट मार हो रहा है उसमें। आईडी कार्ड कैसा है? बड़ी सुंदर है आईडी कार्ड, ठीक है ना, बस इसमें चेहरा में हम न पहचान में आ ही नहीं रहे हैं, इतना ना गोरे दिख रहे हैं कि काला आदमी गोरा कब से हो गया। हाँ, फिल्टर का कमाल है। <laughs> Very good very good Manmeet Srivastava, अच्छा नाम तो सही लिखाया है। एड्रेस में चाणक्य क्लासेस सुप्रिया रोड बेतिया। अरे वाह। <laughs> देखिए कमेंट देखिए, कमेंट देखिए।
चलिए Manmeet sir roster Manmeet sir, अच्छा चलिए ठीक है, फिर थोड़ा डीपीपी डिस्कस कर लिया जाए अब। चलिए very good. How can the how to stop the time so that you can continue it? No one have power to stop the time, because if time stoppage is possible then everything is possible. Okay, we can only slow down the speed of the time by going outside of this earth, outside of this space, on other planets and other places also. Because on earth we know that the speed of the time is 1 second per second. That's why we will have to go to the other planets or some other celestial bodies where we can get the time faster or slower. Okay, don't worry, it is not possible till now, but I think we will be, we will have the power, we will have the machines, we will have the equipments in the future. Okay, don't worry. चलिए इसको आगे बढ़ाते हैं। अरे इंग्लिश में क्वेश्चन पूछे थे तो सोचे तनका से इंग्लिश में बोल दें, कंफ्यूज जाइए लोग मत, ठीक है ना। आ, हिंदी में क्वेश्चन पूछिएगा ना तो अपनापन लगता है, इंग्लिश में क्वेश्चन पूछते हैं तो लगता है कि कौन देश से क्वेश्चन आ गया, पते नहीं चलता है। चलिए कहानी आगे बढ़ाते हैं। कितने गया जी डीपीपी? हाँ आ गया आ गया आ गया। पहला क्वेश्चन डीपीपी का कहता है कि डीएमएस सिस्टम में कन्वर्ट कीजिए। डीएमएस सिस्टम में कन्वर्ट करना है। चलिए बना दिया जाए, आप लोग बना दीजिए, आंसर बोलिए। ये देखिए आंसर ही बोलना चालू किया, उठा के बाहर रख देंगे। बनाइए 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 सब लोग, तीन चार क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ज्यादा नहीं। जिनको सोने जाना है चले जाइए, ठीक है, क्योंकि फाइनल हो गया है थ्योरी, अब थोड़ा सा क्वेश्चन कराएंगे बस, दस मिनट क्वेश्चन करा के छोड़ देंगे, ten minutes only. Twenty five point twenty five two five degree, तो twenty five degree plus zero point two five two five into sixty minute by ten thousand, zero zero cancel ना जी, वेरी गुड। तो सिक्स फिफ्थ जा थर्टी, सिक्स टू जा ट्वेल्व और थ्री फिफ्टीन, सिक्स फिफ्थ जा थर्टी और वन थर्टी वन, सिक्स टू जा ट्वेल्व और थ्री फिफ्टीन, एक और जीरो खा गया, तो कितना आ गया ट्वेंटी फाइव degree प्लस हंड्रेड से काटेंगे तो फिफ्टीन पॉइंट वन फाइव मिनट, तो twenty five degree plus fifteen minute plus zero point one five into sixty second, decimal हटेगा हंड्रेड आएगा, ठीक है ना। तो फाइव से ये हो जाएगा, पहले तो काट दें थ्री, फाइव से टू, टू से थ्री, तो 25 Degree 15 मिनट और थ्री थ्री जा nine second. Option is B, B option correct है, बी ऑप्शन करेक्ट है। चलिए टू नाइन टेन इलेवन करवाते हैं भैया, टू नाइन टेन इलेवन सब, चिंता ना करें। Next, in a right triangle if the difference between the two acute angles is this, एक राइट ट्रायंगल है तो राइट ट्रायंगल में ये 90 है, तो ये मान लीजिए x और ये मान लीजिए y, तो x प्लस y कितना हो जाएगा 90 Degree. कह रहा है difference between two acute angles, मतलब x माइनस वाई कितना दिया है पाई बाई फिफ्टीन इंटू क्या करना होता है जी, अभी बताए हैं Degree, Radian को Degree में, पाई नीचे 180 ऊपर, पाई पाई को खा जाएगा 15 से 112 आ जाएगा, तो x minus y equals to 12 degree. Y y को खा गया, two x equals to one hundred two आ गया, 2 से कैंसिल हो गया, x equals to 51 degree आ गया, तो x 51 है, option is B, B option correct हो जाएगा क्योंकि 51 एगो इसी में दिया हुआ है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। एक 51 है, दूसरा 90 है, तीसरा तो निकालिए लेंगे ना भैया लोग, तो 90 Degree, 39 Degree, 51 Degree, तीनों एंगल्स हो जाएँगे। इसको Radian में कन्वर्ट करना है, बना सकते हो आप लोग, 72 इंटू पाई बाई 180 हो जाएगा, तो 12 से 6 चांसेज में और 12 से 1 5 चांसेज में, ये हो जाएगा 3 और ये हो जाएगा 5, 3 pi by 5। Option C, C option is correct, C option is correct. Clear ना? नेक्स्ट, पाई बाई 9 दिया है, पाई बाई 9 बोले हैं ना, पाई को नीचे 180 को ऊपर, पाई पाई को खा जाएगा, 9 से 20 आ जाएगा, 20 Degree, सी, सी ऑप्शन हो जाएगा।
क्लियर है ना? चलिए ये क्वेश्चन है is equivalent to equivalent to 45 degree का दिया हुआ है जी। ये 45 डिग्री नहीं रहेगा ना? देखिए क्वेश्चन 45 डिग्री दिया हो क्या? डीपीपी, हाँ हाँ 45 डिग्री नहीं रहेगा। एक मिनट हम देख लेते हैं क्वेश्चन को। इज इक्विवेलेंट टू, नहीं नहीं 45 डिग्री नहीं रहेगा। अब बनाएंगे इसको ना डिग्री में कन्वर्ट करना है, डिग्री में। देखिए क्या करेंगे, 33 degree plus 36 minute plus 18 second. तो एक बार 60 से डिवाइड करेंगे इसमें और दो बार 60 से डिवाइड करेंगे इसमें, जो आएगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। बड़ी ऑप्शन याद रखा है भाई। हाँ चलिए सिर्फ एमसीक्यू रहने देते हैं बिकॉज बहुत लेट हो गया है, कल मॉर्निंग में सिक्स ओ क्लॉक से क्लास है। सिर्फ एमसीक्यू रहने देते हैं, बाकी कन्वर्जन हम बता दिए हैं, आप लोग देख लेना। एमसीक्यू बेस्ड ही सारा का सारा क्वेश्चन रहेगा, पचास क्वेश्चन एमसीक्यू बेस्ड रहेगा। ओके ओके ना? चलिए thank you, good night all of you. ज्यादा टाइम नहीं दे पाएंगे बिकॉज सुबह में टेस्ट है, बच्चा लोगों को सोना भी होगा क्या। चलिए good night all of you, good night. कोई भी दिक्कत है हमारा नंबर होगा सेवन टू ए, ऐसे नहीं ना, seven two seven double nine triple zero nine three. इस पे Telegram कर सकते हैं, Telegram कर सकते हैं। वैसे अपने Lycemit ऐप पर सारा वीडियो फ्री है, आप देख सकते हो। Lycemit ऐप पर सारा वीडियो फ्री है, देख सकते हो आप लोग, आप लोग उन्हीं को देखिए। Thank you, good night.